अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 26 फरवरी से लेकर 3 मार्च तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टैरो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए एरीज आप लोगों के लिए देखिए कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टोटलिटी, और ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ एरीज के लिए हो सकता है कि आप बहुत कॉशियस, बहुत कॉन्शियस अपने वर्क, अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को लेकर हो रहे हैं, और कुछ एरीज के लिए हो सकता है कि टोटल फोकस, टोटल आपका कंसंट्रेशन आपके वर्क पर है। और देखिए जब हमारा टोटल कंसंट्रेशन वर्क पे होता है तब भी एट टाइम्स हम थोड़ा सा कॉशियस हो जाते हैं कि कोई चीज़ हमें डिस्ट्रैक्ट तो नहीं कर रही है, कोई चीज़ कहीं हमें अपने गोल, अपने मकसद से दूर तो नहीं हटा रही है। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सब एरीज के लिए डिफर करेगा, लेकिन देखिए ओवरऑल के लिए मैं आपको यही कहूँगी कि आपको ऐसा लग सकता है कि भाई अगर थोड़ा सा भी आप चूके तो फिर इश्यूज, मसले हो सकते हैं। थोड़ा सा भी अगर आपने अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस नहीं किया तो फिर इश्यूज, प्रॉब्लम हो सकते हैं। और जाहिर सी बात है शायद इसीलिए आप बहुत ज़्यादा अटेंशन देकर या फिर थोड़ा सा अलर्ट होकर भी चीज़ों को इस वीक कर रहे हैं। देखिए कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है टोटलिटी, तो ये कार्ड कहीं टोटल इन्वॉल्वमेंट, टोटल पार्टिसिपेशन की भी बात करता है। कुछ एरीज के लिए ऐसा भी रह सकता है कि आप टोटल you know अपने काम में या फिर जो भी चीज़ आप कर रहे हैं उसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये जनरल रीडिंग है तो एक्टिविटी या जो भी चीज़ है वो सबके लिए डिफर कर सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड है, और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, इस कार्ड में जो भी फिगर्स हैं उनके चेहरे के ऊपर दूसरा चेहरा है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि जो भी आप कर रहे हैं, रियल एक पिक्चर, एक you know reality को आप नहीं देख पा रहे हैं, नहीं समझ पा रहे हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप गलत ही समझ रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है, चीज़ें बिल्कुल ठीक ठाक हैं, हम गलत समझ रहे होते हैं, या चीज़ें गलत होती हैं और हम सही समझ रहे होते हैं। तो कुछ भी हो सकता है। इस कार्ड का एक अंडरलाइन मीनिंग यही है कि जो आप देख रहे हैं ना वो वैसा नहीं है, और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप रियलिटी से अपने आप को वाकिफ़ करें, आप सच को पूरी तरीके से जानें कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस लेने से पहले।
एंड इमोशंस के बेसिस पर आप डिसीजंस और चॉइसेस ना लें, एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच आप इस वीक ज़रूर रखें। फिर से देखिए, ये कार्ड कहीं चेहरे के ऊपर चेहरा होने की बात करता है, तो कुछ एरीज के लिए ये भी हो सकता है कि आप अपनी ही फीलिंग्स, अपने ही इमोशन, सेंटिमेंट्स को नहीं समझ पा रहे हैं, या फिर जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि जो भी आप देख रहे हैं या जो भी आप कर रहे हैं उसका एक रियल पिक्चर आपके सामने नहीं है, या फिर आप रियलिटी को नहीं समझ पा रहे हैं, रियलिटी को नहीं जान पा रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए गिबियस मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you are very close to achieving your goal. तो जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उसको अचीव करने के आप बहुत बहुत करीब हैं। और ऐसे में और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में कि आप, फिर से मैं कहूँगी कि इमोशंस, फीलिंग्स के बेसिस पर कोई भी बड़ा डिसीजन ना लें, रियलिटी को अच्छे से जानें। क्योंकि क्या होता है ना कि चाहे वो पॉजिटिव फीलिंग हो चाहे वो नेगेटिव फीलिंग हो, ये फीलिंग्स बहुत ही टेम्प्रेरी होती हैं और जब इनके बेसिस पर हम कोई भी डिसीजन चॉइस लेते हैं, हम फिर बाद में रिग्रेट करते हैं। क्योंकि जैसे कि अभी बताया, ये तो मोमेंट्री हैं, ये तो ट्रांजिटरी हैं, ये तो चली जाएंगी, लेकिन जब आपको रियलिटी पता लगेगी फिर आप परेशान होंगे। चाहे फिर से मैं कहूँगी वो पॉजिटिव इमोशन हो, यानी कि आप किसी के लिए फॉर एग्जांपल बहुत अच्छा फील कर रहे हैं या फिर किसी भी सिचुएशन चीज़ के लिए आप गलत फील कर रहे हैं, तो इन चीज़ों का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green, all shades of blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है न्यू विजन, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप चीज़ों को डील करने का, चीज़ों को परस्यू करने का अपना नज़रिया थोड़ा सा बदल रहे हैं, अपना परसेप्शन बदल रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम बहुत फिक्सेटेड हो जाते हैं अपने नज़रिए को लेकर, अपने परसेप्शन को लेकर, और इन द प्रोसेस जो भी और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ऑप्शंस होती हैं, चॉइसेस होती हैं, हम उनको मिस करते हैं और कहीं एक क्लैरिटी हमें नहीं आ पाती है, जिसकी वजह से जितना हम अपने प्रोफेशनल फ्रंट में या अदरवाइज भी जिस भी चीज़ को लेकर हम रिजिड हो रहे हैं उसको एक्सपैंड कर सकते हैं, हम नहीं कर पाते हैं। और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो जो भी फिगर हैं वो लिटरली you know अपने आप को एक्सपैंड कर रहे हैं। और इस कार्ड का ब्रॉडर लेवल के लिए मतलब यही है कि एक न्यू विजन आप क्रिएट करते हुए दिख रहे हैं, न्यू एंगल के साथ, न्यू परसेप्शन के साथ, नए नज़रिए के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। और जाहिर सी बात है जब ऐसा आप करेंगे तो बेटर अंडरस्टैंडिंग आपको आएगी, एक क्लैरिटी मिलेगी और आप बेटर तरीके से चीज़ों को कर पाएंगे।
जब भी ये कार्ड आता है मुझे अपने साइकोलॉजी वाले सर की याद आ जाती है। वो कहते थे कि जब आप नज़ारा नहीं बदल पा रहे हैं, आप अपना नज़रिया बदल लीजिए, चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। तो कुछ Taurus के लिए ऐसी भी एक एनर्जीज रह सकती हैं। ओवरऑल के लिए न्यूट्रल कार्ड है और न्यूट्रल ही इस वीक स्पेशली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मैच्योरिटी का कार्ड है और ये कार्ड कहीं बहुत ही एक ब्यूटीफुल तरीके से किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से नई बिगनिंग होने की बात करता है या फिर चाहने की बात करता है। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो जो फिगर हैं उनकी पूरी बॉडी में, माइंड में फ्लावर्स हैं और कहीं कुछ ऐसा ही इस वीक आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे जो भी ब्यूटीफुल चीज़ें आपके पर्सनल फ्रंट में हैं वो या तो हो रही हैं या फिर आप उनको एंजॉय कर रहे हैं। साथ ही साथ एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं, क्योंकि ये कार्ड मनी का भी है तो कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड भी इस वीक आप लोगों के लिए काफ़ी ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आप एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। लव रिलेशनशिप्स की बात करें तो कमिटमेंट, स्टेबिलिटी या तो आप अपने पार्टनर को देना चाह रहे हैं या फिर पार्टनर की तरफ से मिल रहा है। और ओवरऑल ही कहीं देखिए जिस भी पर्सनल फ्रंट के एरिया में आप फोकस कर रहे हैं, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर सकते हैं। या तो आप अपने किसी लव्ड वन को गिफ्ट दे रहे हैं या फिर आपको गिफ्ट मिल रहा है, यानी कि मनी से रिलेटेड पॉजिटिव एक आदान प्रदान भी इस वीक रह सकता है। आप थोड़ा शॉपिंग कर रहे हैं, आपका खर्चा हो रहा है और खर्चा कहीं कंस्ट्रक्टिव या फिर पॉजिटिव चीज़ों में ही होता हुआ दिख रहा है। ब्रॉडर लेवल के लिए देखें पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फिक्स मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है होल्ड your vision. तो जो भी आप चाहते हैं सबसे पहली चीज़ उसी से रिलेटेड एक विजन क्रिएट करें और फिर you know आप उसको थोड़ा सा अपने माइंड में, अपने जहन में होल्ड करें और बिलीव करें that this is possible. अगर आप चाहते हैं अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना या फिर जो भी विश, जो भी डिज़ायर है उसको अचीव करना। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है माइंड, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मेंटल स्ट्रेस, टेंशन, एंजाइटी रह सकती है। अब देखिए, मैंने ये बिल्कुल भी नहीं कहा कि कोई प्रॉब्लम, कोई इशू आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहेगा, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है, एक्सटर्नल फ्रंट में जब चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं चल रही होती हैं या फिर छोटे मोटे इश्यूज़ होते हैं, हमारे माइंड में नेगेटिव थॉट्स आने शुरू हो जाते हैं और हम उस सिचुएशन को, उस चीज़ को इतनी नेगेटिव एनर्जी देते हैं, हम एक बहुत ही एक्सट्रीम नेगेटिव आउटकम उसका विजुअलाइज करना शुरू कर देते हैं और फिर खुद को परेशान करते हैं। हमें इस चीज़ का एहसास ही नहीं होता है कि कहीं एक्सटर्नल फ्रंट में अगर हम रियलिटी में देखें तो कोई बहुत बड़ा मसला, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, ये हमारा माइंड क्रिएट कर रहा है और हम कहीं अपने माइंड को फॉलो कर रहे हैं या फिर अपने माइंड को अपने ऊपर ओवर पावर होने दे रहे हैं। तो इस वीक की एनर्जीज़ को अगर आप बेहतर करना चाहते हैं, बहुत ही सिंपल सी एक्सरसाइज करनी है, अपने थॉट्स के लिए अवेयरनेस लेकर आनी है और जैसे ही खुद को आप उसी चीज़ को लेकर नेगेटिव सेल्फ टॉक करते हुए पाएँ, एक्सट्रीम नेगेटिव आउटकम विजुलाइज करते हुए पाएँ, आपने झट से बोलना है रिकॉल, कैंसिल, डिलीट, और जो भी पॉजिटिव आउटकम आप चाहते हैं उसको विजुलाइज करना है। या फिर simply you know three idiots वाला डायलॉग है, all is well, all is fantastic, सब कुछ बढ़िया होगा, ऐसा कहना है। ऐसे कहेंगे इस वीक की एनर्जीज को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं, क्योंकि कहते हैं ना, mind is a excellent servant but a worst master. तो अगर आप माइंड को मास्टर बनाएंगे तो परेशान तो होंगे ही होंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए कंप्लीशन का कार्ड कहता है किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एंडिंग बिगनिंग्स या तो हो रही हैं या फिर आप चाह रहे हैं, और कहीं कंप्लीशन का कार्ड क्लोजर की भी बात करता है। साथ ही साथ अगर किसी भी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे, वो कंप्लीट नहीं हो रहा था, आप उसको क्लोज नहीं कर पा रहे थे और इस चीज़ को लेकर अगर आप परेशान हो रहे थे या नहीं भी हो रहे थे, इस वीक वो काम आपका कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड डिफरेंट लाइफ के एरियाज होंगे जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी वो काम आपका कंप्लीट हो रहा है। एंडिंग भी इस सिनेरियो के हिसाब से हम देखें तो हो रही है कुछ के लिए और एक नई बिगनिंग हो रही है साथ ही साथ, या फिर आप करना चाह रहे हैं। और अगर किसी भी चीज़ को लेकर एक क्लोजर आपको पीछे नहीं मिला तो कहीं एक क्लोजर भी मिलता हुआ दिख रहा है, या फिर कुछ चीज़ों को क्लोज करके फिर से मैं कहूँगी एक नई बिगनिंग, एक फ्रेश स्टार्ट किसी भी पर्सनल लाइफ के एरिया में आप इस वीक कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए न्यू मून इन स्कॉर्पियो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है वर्क थ्रू योर फियर्स, और बहुत ही क्लियर मैसेज है कि जो भी आपके फियर्स हैं, इनसिक्योरिटीज़ हैं, किसी भी चीज़ को लेकर, और देखिए ये पर्सनल प्रोफेशनल किसी भी लाइफ के एरिया से रिलेटेड रह सकते हैं, लेकिन प्रोफेशनल के लिए ज़्यादा मुझे रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि प्रोफेशनल के लिए माइंड का कार्ड कहीं इसी एनर्जी की बात करता है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने फियर्स को आप ओवरकम करें, क्योंकि देखिए मैंने बहुत बारी वीडियोस में कहा है कि ये जो फियर्स होते हैं ये सिर्फ और सिर्फ एक थॉट होता है या फिर बेसलेस होते हैं, इनका कोई तत्व नहीं होता, इनकी कोई बुनियाद नहीं होती है। ये सिर्फ अगेन मैं कहूँगी हमारे माइंड के थॉट होते हैं जिनको जब हम एनर्जी देते हैं, पावर देते हैं, ये हमारे ऊपर you know चढ़ के बैठ जाते हैं। लिटरल या फिर क्रूड भाषा में आपको कहूँ, जैसे कि अभी मैंने आपको कहा भी, mind is a excellent servant but a very bad master. तो कहीं you know mind हमारा मास्टर बन जाता है और फिर हमें परेशान करता है। तो इन फियर्स को ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रीबर्थ। और ये कार्ड के अगर लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी भी चीज़ के नए तरीके से शुरू होने की बात करता है। देखिए रीबर्थ का मतलब यही हुआ ना कि फिर से बर्थ होगी, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सब कैंसेरियंस के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी कोई चीज़ पीछे आपने छोड़ दी या फिर एंडिंग हो गई, उसको आप नए सिरे से शुरू कर रहे हैं, या फिर किसी भी लेवल पर किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं होगी, छोटी मोटी चीज़ें ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, और जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली आपके काम करने का तरीका हो सकता है जिसको आप बदलना चाह रहे हैं, नए तरीके से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए किसी टीम के साथ आप काम कर रहे हैं उससे रिलेटेड एंडिंग बिगनिंग। अगेन देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से नए तरीके से आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, या फिर एक नई बिगनिंग स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कॉम्प्रोमाइज़ का कार्ड है, और ये कार्ड जैसे कि नाम कहता है छोटे मोटे कॉम्प्रोमाइजेस, छोटे मोटे एडजस्टमेंट्स करने की या फिर इस वीक होने की बात करता है। और कहीं जो भी आप कर रहे हैं हंड्रेड परसेंट ना तो आप उसमें इन्वॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, ना ही हंड्रेड परसेंट श्योर होते हुए दिख रहे हैं। फिफ्टी फिफ्टी से एक सिनेरियो रहता हुआ दिख रहा है। होता है ना कभी कभी एक मन हमारा कहता है कि हाँ ठीक है, दूसरा मन कहता है नहीं ठीक है, तो हम पूरी तरीके से उस चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो पाते हैं, पूरी तरीके से उस चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज ओवरऑल आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड सबके लिए डिफरेंट लाइफ के एरियाज रहेंगे, जिसमें कैंसेरियंस आप 50-50 रहते हुए दिख रहे हैं या फिर आधे हैं आधे नहीं हैं। पूरी तरीके से आप ना तो अगेन मैं कहूँगी श्योर हो पा रहे हैं, ना इन्वॉल्व हो पा रहे हैं, ना पार्टिसिपेट कर पा रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन सेजिटेरियस का कार्ड है। ये कार्ड कहता है luck is on your side. तो क्या बात है कैंसेरियंस, जब किस्मत साथ दे रही हो, यूनिवर्स हमें फेवर कर रहा हो, तो किसी और चीज़ की हमें परवाह भी नहीं करनी चाहिए। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी होता हुआ दिख रहा है। अगेन किस्मत साथ दे रही है, यूनिवर्स फेवर कर रहा है, बट देखिए साथ ही साथ एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है इस टाइम पीरियड में जानना, क्योंकि जब किस्मत हमें फेवर कर रही होती है तो हम थोड़े से चीज़ों को लेकर कैजुअल हो जाते हैं, हमें लगता है हाँ सब कुछ हो जाएगा और हम कहीं उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पाते हैं। और आपके अगर पर्सनल फ्रंट के लिए कॉम्प्रोमाइज़ के कार्ड को देखूँ तो मैंने आपको बताया कि आप फिफ्टी फिफ्टी हो रहे हैं, हंड्रेड परसेंट नहीं दे रहे हैं, और ऐसे में फिर हम चीज़ों को मिस करते हैं, उस टाइम नहीं रियलाइज़ होता, बाद में हम परेशान होते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगी कि कोई भी अच्छी अपॉर्चुनिटी अगर आती है तो ज़रूर उसे अवेल करें, फिफ्टी फिफ्टी के चक्कर में उसको मिस ना कर दें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेलिब्रेशन। और देखिए सेलिब्रेशन के लिटरल मीनिंग को देखें तो फन, मज़ा, मस्ती, हैप्पीनेस, जॉय होता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। वैसे ये कार्ड ज़्यादा सोशलाइज करने की बात करता है, पार्टी करने की बात करता है, लेकिन आप लोगों के लिए इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है तो हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में कोई गैदरिंग है, कोई इवेंट है, या फिर आपकी ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं, मीटिंग्स में ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रह रही है, या फिर कुछ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है जो आपको काफ़ी हैप्पीनेस दे रहा है, जॉय दे रहा है और आप अपने लव्ड वंस के साथ या फिर जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं। ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी कोवर्कर्स, कोलीग्स के साथ बॉन्डिंग अच्छी हो रही है, ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है। या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप अपना नेटवर्क बढ़ा रहे हैं, ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं अपने वर्क, अपने काम से रिलेटेड। तो फिर से कहूँगी ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ये वीक फन फिल्ड, मज़ा मस्ती वाला रहता हुआ दिख रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्रिएटर का कार्ड है और ये भी एक बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। इस कार्ड के हिसाब से बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल रहती हुई दिख रही है। और ये कार्ड कहता है जो भी आप चाहते हैं उसी के लिए करेजियसली, बोल्डली एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, यानी कि आप डर नहीं रहे हैं, घबरा नहीं रहे हैं। क्रिएटर को अगर हम लिटरली देखें तो कोई चीज़ क्रिएट करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। एंड देखिए फिर से मैं कहूँगी इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि बस you know डरना नहीं है, घबराना नहीं है, जो भी डिज़ायर्स हैं, विशेज़ हैं उनको परस्यू करना है और बिंदास होके बेखौफ बिना डरे उनको परस्यू करना है और कुछ ऐसा ही करते हुए भी दिख रहे हैं, क्योंकि क्रिएटर किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है राइडर वैट के डेक में। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई मेल फिगर या फिर कोई फीमेल जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज़ हैं उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव, बहुत एक कोऑपरेटिव एनर्जीज़ हैं या फिर उनकी वजह से एक मोटिवेशन, एक्साइटमेंट रह रही है। तो ओवरऑल ही ये वीक काफ़ी अच्छा आप लोगों के लिए लियोज रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इक्लिप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है एक्सपेक्ट पावरफुल चेंज। तो कुछ चेंजेस ये वीक आप लोगों के लिए लाता हुआ दिख रहा है और ये चेंजेस पावरफुल रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि जैसे होता है ना कि कुछ चेंजेस हुए हमें एहसास ही नहीं होता, हमें रियलाइज़ ही नहीं होता। ये जो चेंजेस हो रहे हैं इनको आप रियलाइज़ कर पाएंगे, एहसास कर पाएंगे, यानी कि इनकी वजह से कुछ पॉजिटिव आपके you know personal या प्रोफेशनल फ्रंट में होगा जो कि विजिबल है, जिसको आप देख पा रहे हैं। तो इस कार्ड के हिसाब से भी पॉजिटिव चेंजेस इस वीक आप लोगों के लिए रह सकते हैं। एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जुपिटर का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है कंपैरिजन, और कंपैरिजन के लिटरल मीनिंग को देखें तो ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक कंपैरिजन किसी भी चीज़ को लेकर चल रहा है। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़े से या फिर काफ़ी एनालिटिकल हो रहे हैं, जजमेंटल हो रहे हैं, क्रिटिकल हो रहे हैं। अब देखिए कुछ वर्गोस की ये एनर्जी सेल्फ से रिलेटेड हो सकती है, यानी कि खुद को ही लेकर बहुत जजमेंटल हो रहे हैं, क्रिटिकल हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके वर्क फ्रंट में हैं, वो थोड़े से क्रिटिकल जजमेंटल आपको लेकर हो रहे हैं। दोनों ही सिनेरियो में देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि एक बैलेंस लेकर आएँ। बहुत माइंड से जब हम चलते हैं तब भी परेशान होते हैं, जब बहुत हार्ट से चलते हैं तब भी परेशान होते हैं। आइडियल सिचुएशन होती है हार्ट और माइंड का बैलेंस। इस चीज़ को ज़रूर इस वीक इनकलकेट करें। और दूसरी चीज़, कंपैरिजन अगर आपका किसी भी चीज़ को लेकर चल रहा है और ये कंपैरिजन कहीं आपको परेशान कर रहा है, आपको डीमोटिवेट कर रहा है, तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। क्योंकि देखिए कंपैरिजन अपने आप में गलत नहीं होता है, डिपेंड करता है कि हमारा किस चीज़ को लेकर कंपैरिजन चल रहा है। जो हमसे ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं, जब हम उनसे खुद को कंपेयर करते हैं हम थोड़ा सा डीमोटिवेट होते हैं, हमें इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आता है। और जब हम उनसे अपने आप को कंपेयर करते हैं जो हमारे से थोड़ा सा लाइफ में कम कर रहे हैं, तो हमें सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स आता है। लेकिन जब हम खुद को कंपेयर करते हैं अपने पास्ट सेल्फ से इन अ पॉजिटिव वे, तो ये हमें हेल्प करता है ग्रो करने में, प्रोग्रेस करने में। तो यहाँ पर मैं फिर से आपको कहूँगी, मेक श्योर ये कंपैरिजन आपको ग्रो करने में, प्रोग्रेस करने में हेल्प कर रहा है, और अगर अदरवाइज है तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए बर्डन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं। ये जनरल रीडिंग है, सब वर्गोस के लिए डिफरेंट लाइफ के एरियाज होंगे पर्सनल फ्रंट में, जिसको लेके आप परेशान हो रहे हैं, जिसको लेकर फिर से मैं कहूँगी एक बर्डन, एक प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं। और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा वर्गोस कि अपने प्रेशर को आप कम करें, अपने बर्डन को आप रिलीज़ करें, क्योंकि क्या होता है ना, उस टाइम हम नहीं रियलाइज़ कर पाते हैं, लेकिन इसी की वजह से आगे चलकर हमारी हेल्थ इफेक्ट होती है और फिर हम परेशान होते हैं। मोस्ट ऑफ the times देखिए प्रेशर और बर्डन तभी होता है जब हम किसी और की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ले लेते हैं, किसी और के लिए भी ज़्यादा फ़िक्रमंद हो जाते हैं। और एट टाइम्स जब हम किसी भी सिचुएशन में एक नेगेटिव आउटकम विजुअलाइज करना शुरू कर देते हैं और एक्सट्रीम नेगेटिव हम सोचना शुरू कर देते हैं, तो इन दोनों को चीज़ों को चेक करेंगे, इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर पर्सनल फ्रंट में भी थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। और प्रोफेशनल फ्रंट में मैंने आपको बताया कि कंपैरिजन अगर नेगेटिव होगा तो परेशान होंगे, और दोनों ही चीज़ों को चेक करके करेक्ट करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन Cancer का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you and your loved ones are safe. तो किसी भी लव्ड वन के लिए अगर आप बहुत फ़िक्रमंद हो रहे हैं, बहुत चिंता हो रही है, तो यहाँ पर आप लोगों के लिए मैसेज है कि प्लीज़ फ़िक्र ना करें, चिंता ना करें, क्योंकि जब हम ऐसा कर रहे होते हैं हम उस अपने लव्ड वन को नेगेटिव एनर्जी भेजते हैं और उनकी लाइफ में जितना भी इशू, जितना भी मसला होता है वो फिर इंक्रीज़ होना शुरू हो जाता है, क्योंकि हमारी नेगेटिव एनर्जी उनकी छोटी मोटी इशू, छोटे मोटे प्रॉब्लम को और ज़्यादा बढ़ाती है।
वो सेफ़ हैं, ये लाइफ है तो छोटा मोटा इशू सबके साथ चलता रहता है। जब हम इस चीज़ को बहुत ज़्यादा अपने माइंड में बड़ा बनाते हैं, नेगेटिव एनर्जी देते हैं छोटी मोटी प्रॉब्लम्स को, तो वो बहुत बड़ी हो जाती हैं और फिर हम खुद ही परेशान होते हैं। तो यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी, कार्ड का मैसेज आपके लिए है, you and your loved ones are safe, तो फिक्रमंद ना हो। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of maroon, rust, red आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइटिंग। और देखिए फाइटिंग के लिटरल मीनिंग को देखें तो लड़ाई झगड़े की बात करता है। अब देखिए ये लड़ाई झगड़ा हमेशा ही बाहर ही नहीं होता है, कभी-कभी या मोस्ट ऑफ द टाइम्स अंदरूनी भी होता है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए हम देखें इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक फाइट सी रहती हुई दिख रही है। कभी-कभी ये फाइट जैसे कि मैंने आपको अभी बताया अंदरूनी होती है, तो इस सिनेरियो में किसी चीज़ को लेकर एक दुविधा, उलझन रह सकती है। और यहाँ पे हम प्रोफेशनल फ्रंट की बात कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है प्रोफेशनल फ्रंट में इस दुविधा, एक इस उलझन के मन ही मन रहने के ज़्यादा चांसेस रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सिचुएशन है जिसमें छोटा-मोटा इशू है, मसला है और आप उस सिचुएशन से जूझ रहे हैं, उस सिचुएशन से आप लड़ाई कर रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके कोवर्कर्स, कोलीग्स हैं, उनके साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है या फिर किसी भी लेवल पे एक फाइट रहती हुई दिख रही है। कभी-कभी देखिए कोल्ड वॉर होता है, कोल्ड वॉर में बातों से या शब्दों से लड़ाई नहीं होती है, कहीं ना कहीं एक्सप्रेशन से होती है, बॉडी लैंग्वेज से लड़ाई होती है। और कभी-कभी हॉट वॉर अगर हम कहें तो उसमें शब्द भी इन्वॉल्व होते हैं। तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक फाइट वाली एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सक-, रहती हुई दिख रही हैं। अब मैंने सारे ही सिनेरियोज आपको बता दिए और इसी तरीके से किसी न किसी लेवल पे आपके प्रोफेशनल फ्रंट में फिर से मैं कहूँगी एक फाइटिंग वाली एनर्जीज रह सकती हैं। तो यहाँ पर देखिए कैसे आप इन्हीं एनर्जीज़ को ओवरकम कर सकते हैं, यानी कि देखिए चीज़ों को कैसे बेटर कर सकते हैं उस पर फोकस करें। और कितनी बारी देखिए ये फ़ाइट ज़रूरी भी होती है, फ़ाइट हमेशा ही रॉन्ग नहीं होती। अगर फ़ाइट हमेशा रॉन्ग होती तो महाभारत में कृष्ण पांडवों को लड़ने के लिए नहीं कहते। तो इस चीज़ का भी आपने ख्याल रखना है कि ये फ़ाइट किस चीज़ के लिए है, क्यों है, ज़रूरी है तो ज़रूर करें। और अगर इस फ़ाइट की वजह से आप परेशान हो रहे हैं या चीज़ें ख़राब हो सकती हैं तो कैसे इसको रोक सकते हैं, कैसे इसको आप ओवरकम कर सकते हैं, उस पर आप फोकस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एडवेंचर का कार्ड है।
और इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो अंधेरे में से बच्चा एक निकल रहा है, रोशनी की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पे बच्चा छोटे-छोटे कदम की बात करता है और रोशनी तो देखिए लाइट की बात करती है, कहीं हैप्पीनेस जॉय की बात करती है, पॉजिटिव एनर्जी की बात करती है, डार्कनेस कहीं नेगेटिव एनर्जी की बात करता है। तो इन्हीं सब चीज़ों को सम अप करें तो इस वीक की एनर्जीज रह सकती हैं जहाँ पर जो भी चीज़ आपको पीछे बॉदर कर रही थी, आपको अपसेट कर रही थी, उसमें से छोटे-छोटे कदम लेते हुए आप बाहर निकल रहे हैं और सामने कहीं जो चीज़ आप चाहते हैं उसकी एक उम्मीद है या फिर उसके डायरेक्शन में आप मूव कर रहे हैं। तो ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। स्पेसिफिकली किसी भी प्रॉब्लम में से बाहर निकलने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जो चीज़ आपको बॉदर कर रही थी, अपसेट कर रही थी, थोड़ा-थोड़ा करके आप बाहर निकल रहे हैं और कहीं जो भी चीज़ आप चाहते हैं उसके लिए एक होप आपको बनती हुई दिख रही है, एक उम्मीद होती हुई दिख रही है। और जब तक उम्मीद है, होप है, तब तक चीज़ें बेहतर ही लगती हैं। तो कहीं ब्रॉडर लेवल के लिए पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड भी ये वीक ठीक-ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है सरेंडर टू द डिवाइन. तो देखिए जो भी सिचुएशन हमारी लाइफ में हो, बेस्ट सिनेरियो होता है या फिर हरदम ही मैं कहूँगी हमें यूनिवर्स पे कंप्लीट ट्रस्ट करते हुए, सरेंडर करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। हम कर्म कर रहे हैं, हम कर्म नहीं कर रहे हैं, अगर बैक ऑफ द माइंड में कंप्लीट फेथ यूनिवर्स पे है और कंप्लीटली हमने सरेंडर किया हुआ है, हमारे साथ सब अच्छा ही अच्छा होता है। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ट्रैवलिंग और इसके लिटरल मीनिंग को देखें तो हो सकता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड एक प्लानिंग आपके मन में चल रही है। और ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो ये कार्ड कहता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से कुछ चेंजेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रहे हैं। अब देखिए ये चेंजेस सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे अगर किसी चीज़ में आप अटके हुए थे, बहुत स्टक महसूस कर रहे थे, उसमें से आप बाहर निकल रहे हैं या फिर किसी भी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। क्योंकि देखिए जब हम ट्रैवल कर रहे होते हैं हम एक जगह को छोड़कर आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकता है एक सिनेरियो ट्रैवलिंग है, दूसरा scenario change of job, change of place, change of team, change of project.
अगेन किसी भी तरीके के चेंजेस फिजिकल लेवल पे रह सकते हैं। जो भी मेरे माइंड में आए मैंने आपको बताया, इसके अलावा भी कुछ भी फिजिकल लेवल पे चेंजेस रह सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि मेंटल इमोशनल लेवल पे किसी भी चीज़ को लेकर अटके हुए थे, स्टक महसूस कर रहे थे, या फिर अदरवाइज भी एक मूवमेंट, एक शिफ्ट आ रही है, आप आगे बढ़ रहे हैं। ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड ग्रोथ और प्रोग्रेस की बात करता है। या तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक हो रही है, या फिर जो भी आप कर रहे हैं आपको ऐसे लग रहा है कि यस अब ग्रोथ और प्रोग्रेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ जाएगी। तो ऑल इन ऑल एक पॉजिटिव एनर्जी इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फ्रेंडलीनेस का कार्ड है। और देखिए अगर लिटरल मीनिंग को देखें तो दोस्ती, याराना, इस तरीके की एक एनर्जीज रह रही हैं। एंड ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो कहीं लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ या फिर कोई खास इंसान है उसके साथ आप ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं और कहीं ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है। ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए ये कार्ड रिलेशनशिप्स को रिप्रेजेंट करता है। तो फिर से कहूँगी या तो कोई खास रिलेशनशिप है या फिर ओवरऑल रिलेशनशिप्स हैं जिन पे आपका ज़्यादा फोकस है, जिन पे आप ज़्यादा अटेंशन दे रहे हैं, या तो आप एक प्यार मोहब्बत किसी खास इंसान के लिए या फिर जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं उनके लिए महसूस कर रहे हैं, या फिर कोई खास इंसान है या फिर आपके क्लोज वंस हैं उनकी तरफ से एक लव अफेक्शन आपको मिल रहा है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए this is a week of love, या फिर वो हफ्ता जिसमें रिलेशनशिप ज़्यादा अहम रह रहे हैं और कहीं इन्हीं चीज़ों को आप ज़्यादा प्रायोरिटाइज कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन लिब्रा का कार्ड है और ये कार्ड कहता है न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिंस। तो कहीं नए सिरे से रोमांटिकली चीज़ें स्टार्ट होती हुई दिख रही हैं। अब देखिए रोमांटिक का मतलब सिर्फ और सिर्फ लव रिलेशनशिप नहीं होता है। किसी भी चीज़ को लेकर अगर हम बहुत पैशनेट हैं, बहुत ज़्यादा हम लव करते हैं, एंजॉय करते हैं और नए तरीके से अगर हम शुरू करना चाह रहे हैं तो वो भी कहीं इसी कार्ड की एनर्जी को रिप्रेजेंट करेगा। यानी कि इस तरीके की एक एनर्जीज ओवरऑल इस वीक में रह सकती हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है माइजर और माइज़र का कार्ड कहीं किसी चीज़ को लेकर बहुत टाइटली पकड़ने की बात करता है। इस कार्ड को भी अगर आप देख पा रहे हैं तो जो फिगर हैं उन्होंने अपना दौलत, पैसा, जो भी ज्वेलरी उनके पास है उसको बहुत टाइटली पकड़ कर रखा हुआ है और कहीं उसको वो स्पेंड नहीं करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए, किसी भी चीज़ को आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है और उसको आप शेयर नहीं करना चाह रहे हैं, या फिर थोड़े से रिजिड, थोड़े से फिक्सेटेड हो रहे हैं, या एक बहुत अटैचमेंट आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए ऐसी एनर्जीज हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, या फिर मैं कहूँगी सिचुएशन, सिनेरियो सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है जिस भी चीज़ पे आप काम कर रहे हैं उससे एक अटैचमेंट आप महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप उसको किसी के साथ भी शेयर नहीं करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ के लिए आपके आइडियाज़ हो सकते हैं, आपका थॉट प्रोसेस हो सकता है जिसको आप किसी के साथ शेयर नहीं करना चाह रहे हैं। एंड फिर से कहूँगी थोड़े से इन द प्रोसेस आप रिजिड हो रहे हैं, फिक्सेटेड हो रहे हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ को जानना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है सेजिटेरियस कि ये रिजिडिटी, ये फिक्सेटेड एनर्जीज आपको ग्रो करने में हेल्प कर रही हैं, प्रोग्रेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में ला रही हैं। अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा भी लगे कि इसकी वजह से आपकी ग्रोथ, आपकी प्रोग्रेस स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में हैम्पर हो रही है, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी प्रोजेक्ट, किसी टीम, किसी you know colleague या फिर जगह या फिर किसी भी चीज़ को लेकर आप थोड़े से रिजिड हो रहे हैं या फिर बहुत अटैच हो रहे हैं या फिर आपने बहुत टाइटली पकड़ कर रखा हुआ है। तो फिर से मैं कहूँगी चेकिंग कर लें कि इस चीज़ की वजह से एक हैप्पीनेस, जॉय रह रही है, ग्रोथ, प्रोग्रेस रह रही है, ऐसा है तो फिर ठीक है, लेकिन अगर अदरवाइज़ है तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए लेटिंग गो का कार्ड है। तो देखिए एक तरीके से प्रोफेशनल और पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज एकदम से कॉन्ट्रास्ट हैं। जहाँ पे प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत टाइटली चीज़ों को पकड़ा हुआ है, वहीं पर्सनल फ्रंट में बहुत एक लेटिंग गो वाली एनर्जीज हैं। यानी कि कोई भी चीज़ अगर आपको बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है, आपको इस वीक ऐसा लग सकता है भाई जाने दो, पीस ऑफ माइंड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खाम खा मुझे अटकना नहीं है, खाम खा मुझे स्टक नहीं होना है। और कहीं फिर से कहूँगी एक लेटिंग गो वाली एनर्जीज हैं। और अगर ऐसा है सेजिटेरियस बहुत अच्छी बात है। और कुछ सेजिटेरियस के लिए ये भी हो सकता है कि किसी सिचुएशन, किसी रिलेशनशिप, किसी कनेक्शन को लेट गो करना पड़ रहा है। अब देखिए ये आपकी सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज है, तो मैं नहीं कहूँगी कि पूरी ज़िंदगी के लिए ही आप उस कनेक्शन को, रिलेशनशिप को लेट गो कर रहे हैं। यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ इस वीक की बात कर रहे हैं, that is 26 February to 3 March. तो इस पीरियड के दौरान हो सकता है कि आप किसी कनेक्शन को थोड़ा सा लेट गो कर रहे हैं, that means कि आप इतना ज़्यादा उनसे इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं, आप अवॉइड कर रहे हैं, आप इग्नोर कर रहे हैं। और सबके देखिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। और यहाँ पर मैंने आपको कनेक्शन रिलेशनशिप का एग्जाम्पल दिया, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आप थोड़ा सा अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं या फिर लेट गो कर रहे हैं। अब देखिए फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए सिचुएशन सिनेरियोज डिफर करेंगे। पॉसिबल नहीं है कि हर सेजिटेरियस की लाइफ में, पर्सनल लाइफ में एक ही सिनेरियो हो, एक ही सिचुएशन हो। तो ब्रॉडर लेवल के लिए लेटिंग गो वाली एनर्जीज हैं, या तो आप ऐसी एनर्जीज में रह रहे हैं या फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं जहाँ पे आपको थोड़ा सा लेट गो करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि जितना आप लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहेंगे, स्पेसिफिकली अगर कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, अपसेट कर रही है, उतना ही आप इस वीक की एनर्जीज को बेहतर करेंगे। लेकिन अगर लेटिंग गो की ज़रूरत है और आपने बहुत टाइटली पकड़ कर रखा है तो आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए फुल मून इन एरीज का कार्ड है और ये कार्ड कहता है फायरी क्लाइमेक्स अप्रोचेस। तो थोड़े से एग्रेसिव, थोड़े से you know high energy levels में इस वीक आप रह सकते हैं। तो देखिए जब ये हाई एनर्जी लेवल्स पॉजिटिव होते हैं तो एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी होती है किसी भी गोल, किसी भी मकसद को अचीव करने के लिए। मुझे ऐसा लगता है कि जब तक वो फायर नहीं है, जब तक वो एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन नहीं है, हम अपने गोल, अपने मकसद को नहीं अचीव कर सकते हैं। अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन जब ये नेगेटिव उसमें हो जाती है तो फिर बहुत एक एग्रेसिव एनर्जीज हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा हम हाइपर हो जाते हैं और कहीं इसकी वजह से मेंटल स्ट्रेस, एंजाइटी होती है। तो यहाँ पर इस चीज़ का आप ज़रूर इस वीक ख्याल रखें कि ये जो फायर है ये पॉजिटिव डायरेक्शन में रहे, पॉजिटिव तरीके से रहे, नेगेटिव डायरेक्शन में ना रहे और नेगेटिव ना हो, क्योंकि देखिए नेगेटिव फायर रही तो परेशान होंगे, पॉजिटिव फायर रही तो फिर अपने गोल, अपने मकसद को अचीव कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow, all shades of orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है अलोननेस, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप बहुत एक्टिवली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, नहीं करना चाह रहे हैं, या फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं जहाँ जहाँ पर आपकी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट, पार्टिसिपेशन की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी होता है ना कि बहुत कुछ नहीं हो रहा है प्रोफेशनल फ्रंट में, तो कैसे आप इन्वॉल्व होंगे, कैसे आप चीज़ों में पार्टिसिपेट करेंगे। देखिए फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। ब्रॉडर लेवल के लिए जैसे कि एक सिनेरियो मैंने अभी आपको बताया, कि या तो आप विड्रॉ कर रहे हैं, नहीं इन्वॉल्व हो रहे हैं, या फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस किसी भी रीज़न की वजह से ऐसे हैं जहाँ पे आप इन्वॉल्व ही नहीं कर पा रहे हैं, पार्टिसिपेट ही नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा विड्रॉ करके आप चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं, थोड़ी सी रिसर्च करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्ट करना चाह रहे हैं, ताकि आप जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, आपको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग आए। कुछ के लिए हो सकता है कि एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन चाह रहे हैं। और ओवरऑल के लिए अगर हम देखें, aloneness is not a negative card, it is a neutral card, यानी कि बहुत ग्रेट नहीं हो रहा है कुछ भी, लेकिन कुछ भी खराब नहीं हो रहा है। कभी-कभी होता है ना, हमें थोड़ा सा अपने साथ वक्त चाहिए होता है चीज़ों को समझने के लिए, बेटर प्लानिंग करने के लिए। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखें, बहुत ज़्यादा डीप चीज़ों में ना जाएं, क्योंकि अगर आप बहुत डीप गए तो फिर you know आप अपने गोल मकसद से भटक सकते हैं। जब हम ओवर थिंकिंग करते हैं या फिर हम बहुत डीप जाते हैं तो हमें हर चीज़ ख़राब लगनी शुरू हो जाती है। तो एक मॉडरेट तरीके से इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज़ में रहें और जब आपको लगे कि हाँ क्लैरिटी आ गई है, तुरंत आप एक्शन इनिशिएटिव्स भी लें। तो इस वीक की एनर्जीज ऐसी हैं जहां पर आप थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं और रिसर्च करना चाह रहे हैं जिस भी चीज़ पे आप काम कर रहे हैं, और कहीं अपनी स्पेस या तो आप चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एग्जिस्टेंस का कार्ड है, वेरी वेरी पॉजिटिव कार्ड। तो पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एग्जिस्टेंस का मतलब यूनिवर्स आपको फेवर कर रहा है, किस्मत आपका साथ दे रही है, और जो भी आपका गोल है, मकसद है, या फिर पर्सनल फ्रंट में जो भी आप चाह रहे हैं, बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं, और कहीं आपको सक्सेस भी मिलती हुई दिख रही है, कहीं आपको पॉजिटिव रिजल्ट भी मिलता हुआ दिख रहा है। देखिए, एग्जिस्टेंस राइडर वैट में मैजिशियन का कार्ड है और मैजिशियन का कार्ड कहीं मैजिकल एनर्जीज की बात करता है, और कुछ ऐसा ही इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है तो मैजिकल एनर्जीज थोड़ी-थोड़ी सबके लिए डिफर करेंगी, और मैजिक का मतलब ये नहीं है कि कोई चमत्कार हो रहा है या फिर कोई मिराकल हो रहा है। मैजिक का मतलब ये है कि किसी चीज़ के लिए अगर आपने उम्मीद खोई हुई थी या फिर आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, इस वीक उसी से रिलेटेड पॉजिटिव चीज़ें रह रही हैं। तो सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। ब्रॉडर लेवल के लिए पर्सनल फ्रंट के लिए काफ़ी ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ब्लू मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बिलीव इन द इम्पॉसिबल. तो देखिए, इम्पॉसिबल वर्ड को जब आप ब्रेक करते हैं तो उसमें भी लिखा हुआ है आई, देन एम लेटर है, उसके बाद पॉसिबल है, और ये शब्द अपने आप में ही कहता है I am possible. और यहाँ पे इस कार्ड का मतलब है कि जिस भी चीज़ को लेकर आपके मन में आ जाता है कि भाई ये तो पॉसिबल ही नहीं है, इम्पॉसिबल है, उस चीज़ को आप पहले से ही अपने से दूर कर देते हैं। मतलब अगर आप मन में ये सोच रहे हैं कि भाई ये तो चीज़ मुझे मिल ही नहीं सकती है, ये तो चीज़ हो ही नहीं सकती है, और उसके लिए एफर्ट भी कर रहे हैं, ट्रस्ट मी आपको नहीं मिलेगी। Because जो आप डीपर लेवल के लिए मानते हैं वही आप अचीव भी करते हैं। तो यहाँ पर ये कार्ड आपको यही कह रहा है, बिलीव इन द इम्पॉसिबल. जो चीज़ आपको लगता है कि नहीं मिल पाएगी, नहीं पॉसिबल है, उसके लिए अगर आप विश्वास रखते हैं कि यस मिल सकती है, पॉसिबल है, उसको आप अचीव कर पाएंगे। एक कोटेशन है, मैं काफ़ी बारी उसको रीडिंग्स में कोट करती हूँ, whatever your mind can conceive, सबसे पहली बात वो कंसीव कर पा रहा है, बिलीव इट कैन अचीव. अब चाहे यहाँ पर नेगेटिव हो, यानी कि आपका माइंड नेगेटिव चीज़ों को कंसीव कर रहा है कि भाई नहीं हो पाएगा, ये तो मैं अचीव ही नहीं कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, या फिर आपका माइंड कंसीव कर पा रहा है कि भाई ये तो पॉसिबल है, मैं इसको अचीव कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, और उस पर बिलीव करता है, उसी को ही वो अचीव कर पाएगा। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of indigo blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है बियॉन्ड इल्यूजन, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप एक भ्रम में रह रहे थे या फिर you know आपको एक क्लियर पिक्चर नहीं थी, आप अपने ही माइंड में कुछ स्टोरीज बनाते जा रहे थे या किसी चीज़ को लेकर एक कन्फ्यूजन थी, वो कहीं क्लियर होती हुई दिख रही है, कहीं कुछ भ्रम, कुछ मिथ्स आपके टूटते हुए दिख रहे हैं। ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए ये कार्ड बहुत ही एक पॉजिटिव एनर्जीज की बात करता है, क्योंकि जब तक हम एक भ्रम में रहते हैं, जब तक कुछ चीज़ों को लेकर एक क्लैरिटी नहीं रहती है, तब तक हम जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स लें, कहीं हम अपने गोल, अपने मकसद को उस तरीके से नहीं पा पाते हैं। तो देखिए बियॉन्ड इल्यूजन के कार्ड को लिटरली देखें तो जो भी इल्यूजन्स हैं, भ्रम हैं, उनके बियॉन्ड जाते हुए दिख रहे हैं। और दूसरा मीनिंग इस कार्ड का होता है कि जितना भी आप एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे कहीं ज़्यादा आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमें ऐसे लगता है कि शायद हम उतना नहीं अचीव कर पाएंगे, हम एक सेल्फ डाउट में रहते हैं, हम कहीं you know पूरा कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंट नहीं हो पाते हैं चीज़ों को लेकर। तो यहाँ पे देखिए ये कार्ड ये भी कहता है कि जितना आपने एक्सपेक्ट किया था उससे थोड़ा सा या फिर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। तो फिर से कहूँगी कि ब्रॉडर लेवल के लिए या फिर ओवरऑल ये एक पॉजिटिव कार्ड है, तो किसी ना किसी लेवल पे एक पॉजिटिव एनर्जी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहती हुई दिख रही है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मोरालिटी का कार्ड है और इसके लिटरल मीनिंग को देखें तो कहीं सही गलत राइट रॉन्ग में आप ज़्यादा पढ़ते हुए दिख रहे हैं। कितनी बारी होता है ना कि हम बहुत असूलवादी हो जाते हैं, हम बहुत ज़्यादा जो भी चीज़ें अगेन मैं कहूँगी सही गलत हैं उसी के हिसाब से चीज़ों को डील करते हैं और कहीं इन द प्रोसेस हम खुद को परेशान करते हैं। जब भी भी ये कार्ड आता है मैं आप लोगों को कसाई और गाय वाली स्टोरी ज़रूर सुनाती हूँ, तो आज भी सुनाऊँगी। एक बारी एक कसाई गाय के पीछे भाग रहा होता है, जाहिर सी बात है उसकी इंटेंशन गाय को मारना होता है और गाय कहीं राइट लेफ्ट ले लेती है, कसाई नहीं देख पाता। सामने खड़े हुए इंसान को पूछता है कि गाय किधर को गई और उस इंसान को पता होता है कि इसकी इंटेंशन ठीक नहीं है, ये गाय को मारना चाहता है। वो उससे झूठ बोल देता है, उसको बोलता है गाय लेफ्ट को गई। अगर आप असूलों के हिसाब से देखें तो उस इंसान ने झूठ बोला, झूठ बोलना पाप है, बचपन से ही हम सब लोगों ने ये सीखा हुआ है, हमको ये पढ़ाया गया है। लेकिन अगर आप इस सिनेरियो में देखें तो आप खुद ही मुझे बताएं कि यहाँ पे उसका झूठ बोलना सही था या गलत था। तो देखिए कंटेक्स्ट, सिचुएशन बहुत बड़ा एक रोल प्ले करता है। इस सिचुएशन में झूठ बोलना सही है क्योंकि झूठ बोलने से किसी की जान बची। तो मैं आपको नटशेल में यही कहना चाहूँगी कि बिल्कुल रिजिड होके या फिर फिक्सेटेड होके राइट रॉन्ग के हिसाब से चीज़ों को ना डील करें। कितनी बारी सोसाइटी के बड़े स्ट्रिक्ट से रूल होते हैं, हमारे घर के बड़े स्ट्रिक्ट से रूल होते हैं और हम कहीं उन्हीं के हिसाब से जब चीज़ों को डील करना शुरू कर देते हैं तो फिर हम परेशान होते हैं। तो थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी रखें, सिचुएशन कंटेक्स्ट को भी आप you know consider करें, सिर्फ सही और गलत के हिसाब से चीज़ों को ना डील करें। आप ओवर लॉजिकल, ओवर एनालिटिकल किसी भी चीज़ को लेकर होते हुए पाएँ तो इस चीज़ को भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एक हार्ट और माइंड का भी बैलेंस पर्सनल फ्रंट में ज़रूर रखें। ऐसा करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा सा इन्हीं you know चीज़ों में अटक सकते हैं और परेशान हो सकते हैं। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बैल्समिक मून का कार्ड है। ये कार्ड कहता है टाइम फॉर हीलिंग। तो थोड़ा सा you know अपनी हीलिंग पे ज़रूर फोकस करें। जो चीज़ परेशान कर रही है, बॉदर कर रही है, कैसे उसको हील कर सकते हैं, अगेन कहूँगी उसके ऊपर ज़रूर फोकस करें। कितनी बारी होता है पुराने ज़ख्म या फिर पुराने हमारी चीज़ें हील नहीं हुई होती हैं, हम नए सिरे से चीज़ों को करना शुरू कर देते हैं और कहीं फिर उन चीज़ों में भी इश्यूज़ मसले रहते हैं। तो पहले हीलिंग और उसके बाद आपने आगे लाइफ में चीज़ों को करना है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए चिरियन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए पाइसेस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द फूल. और देखिए यहाँ पे द फूल का एक पॉजिटिव मीनिंग है, एक नेगेटिव मीनिंग है। नेगेटिव मीनिंग की अगर पहले बात करें तो द फूल को लिटरली अगर हम देखें तो बेवकूफ़ी की बात करता है। और इस हिसाब से देखिए ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप थोड़े से इम्पल्सिव हो सकते हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर सकते हैं, बिना सोचे समझे चीज़ों को कर सकते हैं और बाद में आपको ऐसा लग सकता है कि भाई थोड़ी सी स्टूपिडिटी कर दी, थोड़े से बेवकूफ़ बन गए। तो देखिए अगर आप इस वीक अपने आप को बिना सोचे समझे चीज़ों को करते हुए पाएँ तो ज़रूर रोकें। और अगर आप श्योर नहीं हैं किसी भी चीज़ को लेकर तो जिन भी इंसान को आप बहुत ट्रस्ट करते हैं, जिन भी इंसान पे फेथ है, उनसे डिस्कस कर लें और कहीं you know एक सलाह ले लें, एडवाइस ले लें आगे बढ़ने से पहले, कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस लेने से पहले। लेकिन ऑन the contrary अगर आप टू मच थिंकिंग कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा कॉशियस हो रहे हैं और इसी वजह से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं, तो यहाँ पे इस सिनेरियो में आप लोगों के लिए मैसेज रहेगा कि एक लीप ऑफ फेथ लें, आगे बढ़ें। जिस भी गॉड को मानते हैं, यूनिवर्स को मानते हैं, उन पे ट्रस्ट करके फिर से मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स लें। तो देखिए नटशेल में ये कार्ड केयर फ्री एनर्जीज की भी बात करता है, लेकिन साथ ही साथ केयरलेस एनर्जीज की भी बात करता है। ये कार्ड एक इनोसेंटली चीज़ों को करने की भी बात करता है और ये कार्ड कहीं इमेच्योरिटी को भी रिप्रेजेंट करता है। तो देखिए अगर आप इनोसेंट तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन द प्रोसेस इमेच्योर हो रहे हैं, ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। केयर फ्री हो रहे हैं जहाँ पे आपको ऐसा लग रहा है कि भाई बियॉन्ड द पॉइंट आपने टेंशन नहीं लेना है, स्ट्रेस नहीं लेना है, जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे ही उनको लेते जाना है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन किसी चीज़ को लेकर इसी वजह से या अदरवाइज़ केयरलेस हो रहे हैं तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। तो देखिए दोनों ही एनर्जीज़ मैंने आपको बता दी, जो भी सिचुएशन या फिर जो भी एनर्जी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है उसी हिसाब से आप इस वीक चीज़ों को डील कर सकते हैं और चीज़ों को आप बेहतर भी कर सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पार्टिसिपेशन का कार्ड है। ये कार्ड कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है और पार्टिसिपेशन के लिटरल मीनिंग को देखें तो चीज़ों में पार्टिसिपेट करने की, चीज़ों में इन्वॉल्व होने की बात करता है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस डिफर करेंगे, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से देखें तो कुछ के लिए हो सकता है कोई सेलिब्रेशन है, कोई गेट टुगेदर है जिसमें आप इन्वॉल्व हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी चीज़ आप करना चाह रहे हैं आपको कहीं आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस का सपोर्ट मिल रहा है, और आप बहुत ही एंथुजियास्टिकली उसको परस्यू कर रहे हैं। Change of place, change of location भी रह सकता है, कुछ के लिए हो सकता है आप वेकेशन प्लान कर रहे हैं, वेकेशन पे जा रहे हैं, या फिर देखिए किसी भी चीज़ में आप बहुत एक्टिवली इन्वॉल्व हो रहे हैं और साथ में जो भी आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस हैं वो भी उस चीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ब्रॉडर लेवल के लिए participation is a beautiful card और बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी की बात करता है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए साउथ नोड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है don't let your past hold you back. तो कोई भी चीज़ या कोई भी चीज़ मैं नहीं कहूँगी, कोई भी पास्ट का आपका एक्सपीरियंस ठीक नहीं रहा और कहीं वो आपको रोक रहा है आगे बढ़ने के लिए या फिर you know action initiatives लेने के लिए, तो प्लीज़ इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही क्लियर मैसेज है, don't let your past hold you back. आगे बढ़ने के लिए कोई भी पास्ट की चीज़ आपको रोकना नहीं चाहिए या फिर रोक रही है तो उसको आप ज़रूर ओवरकम करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।